नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपका स्वागत है Crown Immigration के यूट्यूब चैनल पर। तो आज की वीडियो का जो हमारा विषय है वो है Study in Estonia, उसके बारे में हमारी ये डिस्कशन रहेगी। तो इसको हम बाल I think so Baltic state भी कहते हैं, ईस्टर्न यूरोपियन कंट्री भी कहते हैं। इवन ये जो Estonia है ये सेम लाइक नोर्डिक स्टेट या जिनको हम Scandinavian कंट्रीज़ कहते हैं, सेम वैसी ही ये कंट्री है। लेकिन अभी क्या है कि जो अपनी नोर्डिक स्टेट्स हैं वो काफ़ी एक्सपेंसिव है Scandinavian कंट्रीज़। तो बहुत सारे Scandinavian के जो बच्चे हैं वो Estonia में पढ़ने के लिए भी आते हैं, वो इनकैश करते हैं क्योंकि साथ में लगे हुए हैं। इवन Estonia के भी बच्चे आ, इन Scandinavian कंट्री में आ, पढ़ने के लिए जाते हैं। जिन बच्चों की डेस्टिनेशन नोर्डिक या Scandinavian कंट्रीज़ हैं, जिसको Sweden, Finland, Denmark, Norway, Iceland जैसी कंट्रीज़ कहते हैं, तो वहाँ की डेस्टिनेशन रहती है, लेकिन वहाँ पर उनको वीज़ा नहीं मिल पाता, तो वो बच्चे Estonia को भी प्रेफर करते हैं, वहाँ पर भी जाकर अपनी हायर स्टडीज़ लेते हैं। तो Estonia में पढ़ने से पहले या पढ़ने से पहले क्या क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। इवन हमारी एक प्लेलिस्ट है Study in Estonia, जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाया है, वहाँ जाकर आप हमारी Estonia से रिलेटेड भी वीडियोस वॉच कर सकते हैं। तो अभी रिसेंटली फिर वही सेंटेंस, वही हमारी वर्डिंग की अभी रिसेंटली हमने एक बहुत बड़ा एजुकेशन फेयर अटेंड किया था फ्रांस के अंदर, वहाँ पर भी Estonian universities आई हुई थी, उनसे भी हमारी इंटरेक्शंस हुई हैं। तो जो भी हमने वो कवर किया है Estonia universities को, उसका लिंक भी इस video के अंदर हमने लगाया है, वहाँ जाकर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी आप ले सकते हैं। इवन Crown Immigration को Estonia ही नहीं, सिर्फ Estonia का ही नॉलेज नहीं है, हमें शेंगन की 29 की 9 कंट्रीज ऑन our fingers. आपकी प्रोफाइल चेक करने के बाद सजेस्ट किया जा सकता है कि आपके लिए ऑस्ट्रिया बेटर रहेगा, बेल्जियम रहेगा, चेक रिपब्लिक रहेगा, डेनमार्क रहेगा, फिनलैंड रहेगा, फ्रांस रहेगा, इटली रहेगा, जर्मनी रहेगा, Latvia, Lithuania, Estonia, check Republic रहेगा। इन सब में हम आपको सजेशंस दे सकते हैं। अगर आप हमारे सजेशन लेना चाहते हैं, आपकी एलिजिबिलिटी कौन सी कंट्रीज़ में बनती है, तो हमारा एक डेडिकेटेड फॉर्म है, Free Assessment Form, तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगाया है। उस फॉर्म को अगर आप हमें भर के भेजेंगे तो आपको इमीडिएटली ड्यूरिंग ऑफिस आवर्स में रिस्पॉन्स मिलेगा कि आपकी एलिजिबिलिटी कौन सी कंट्रीज में बनती है। तो Estonia में एडमिशन लेना not so easy, पहले मैंने ये बता दिया। अच्छी प्रोफाइल वाले बच्चों को ही वहाँ पर एडमिशन मिलेगा। और ये जो Estonia कंट्री है जो Scandinavian कंट्री से काफ़ी इकोनॉमिकल है, तो यहाँ पर आपको फीस तीन हज़ार यूरो से लेकर सेवन थाउजेंड यूरो तक की है। तीन हज़ार यूरो की भी फीस है, सेवन थाउजेंड यूरो की भी फीस है। बैचलर, मास्टर, पीएचडी हर एक स्ट्रीम में मिल सकती है। तो Estonia में मैं बात करूं Tallinn university, Tallinn university of technology की बात करूं, और यूनिवर्सिटी ऑफ तार्तू की बात करूं, ये तीन फेमस यूनिवर्सिटीज़ हैं जहां पर हम मैक्सिमम स्टूडेंट्स के एडमिशन अप्लाई करते हैं। Even Estonian entrepreneur university of applied sciences, this is the private university, वहाँ पर भी बच्चों के एडमिशन्स अप्लाई होते हैं। तो अभी Estonia का मेजर इंटेक कौन सा है? यही सितंबर वाला, अगस्त सितंबर 2025 वाला। पोर्टल फर्स्ट वीक ऑफ जैन में और लास्ट वीक ऑफ दिसंबर 2024 में ओपन होने वाले हैं। प्रिपरेशन हमें आज से ही करनी पड़ेगी। Admission process काफ़ी रिजिड है, काफ़ी टफ है। मीन्स जैसे वीज़ा लेना टफ है, एडमिशन लेना जो मैंने यूनिवर्सिटीज़ बोली हैं, तैलिन यूनिवर्सिटी या तैलिन यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी या तरतु बोली है, तो इनमें एडमिशन लेना काफ़ी चैलेंजेस हैं। आइदर वो बैचलर है, मास्टर, मिनिमम ग्रेड 60% बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ मांगती हैं कि आपके जो ग्रेड है मिनिमम 60 हैं तो then you can apply. लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज़ में 50 वाला भी अप्लाई कर सकता है, बट उसके अंदर कुछ कंडीशंस हैं। कंडीशंस क्या हैं कि आप के 60% है तो आपके पीसीएम में कितने नंबर हैं, तो ये लेकर चलें। इन सब चीज़ों में हम आपको गाइड कर सकते हैं जब आपने एडमिशन अप्लाई करना है। एडमिशन का सिलेक्शन देखें क्या है, पॉइंट बेस्ड सिस्टम है। पॉइंट बेस्ड सिस्टम मींस इन्होंने भी पॉइंट रखे हुए हैं, मैक्सिमम हंड्रेड उनमें से पॉइंट लेने पड़ते हैं, कौन कौन से एट्रीब्यूट से लेने पड़ते हैं उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ये देखिए कि जैसे Scandinavian कंट्रीज़ की यूनिवर्सिटीज़ में बच्चे ने एडमिशन लेना होता है तो वहाँ पर भी आपको जो एडमिशन है पॉइंट बेस मिलता है, आपके ग्रेडिंग क्या है स्कूलिंग में, ये सारी चीज़ों को चेक किया जाता है। तो हम Estonia के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपकी ग्रेडिंग क्या है स्कूलिंग की, उसके भी पॉइंट कुछ यूनिवर्सिटीज़ एलोकेट करती हैं। उसके बाद आपका मोटिवेशन लेटर, मोटिवेशन लेटर के अंदर क्या मेंशन करना है, स्पेसिफिक यूनिवर्सिटी ने स्पेसिफिक एडमिशन रिक्वायरमेंट के अंदर वो चीज़ें लिखी हुई हैं। मोटिवेशन के कितने पॉइंट हैं वो आपके मोटिवेशन लेटर के ऊपर है। मोटिवेशन लेटर अगर आपने प्रिपेयर करना है किसी कंट्री का, Crown Immigration उसमें भी आपको गाइड कर सकती है, क्योंकि we are very expertise, we are putting a number of applications. Thereafter online entrance exam है, जिस प्रोग्राम में आप अप्लाई कर रहे हैं। ऑनलाइन एंट्रेंस एग्जाम में मैक्सिमम मैथ से रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। कुछ यूनिवर्सिटी में साठ नंबर का, किसी में अस्सी का है, किसी में हंड्रेड का है, डिपेंड है। तो फिर आपकी मोटिवेशन इंटरव्यू, तो मोटिवेशन इंटरव्यू के भी पॉइंट है, मतलब हंड्रेड में से मिनिमम साठ पॉइंट लेते हैं तो आपकी एलिजिबिलिटी बनती है। उसके बाद वो कट ऑफ कितनी बनती है अगेन डिपेंड है। तो इंटरव्यू में क्या पूछा जा सकता है उसके बारे में भी हम प्रिपेयर करवाते हैं। तो वहाँ की यूनिवर्सिटीज़ की एप्लीकेशन फीसेस हैं, एक यूनिवर्सिटीज़ को छोड़कर जो Estonian entrepreneurship university of applied sciences जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है उसकी कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं है, लेकिन उसकी tuition fees काफ़ी हाई है। वो कितनी है, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड यूरो की पर ईयर की, इधर बैचलर या मास्टर में जाना है।
तो अगर आपने फेब इनटेक में Estonia में जाना है तो उस प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ के, उस प्राइवेट यूनिवर्सिटी का यूनिवर्सिटीज़ नहीं है, यूनिवर्सिटी के स्टिल पोर्टल ओपन है, वो प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जो, तो उसमें एडमिशन लेने के लिए क्या प्रिकॉशंस ले करने हैं, वीज़ा जब अप्लाई करना है, क्या यहाँ से वीज़ा अप्लाई होगा या रेजिडेंसी परमिट अप्लाई होगा, अम्बेसीज आपके फंड्स कैसे चेक करती हैं, फंड्स कितने होने चाहिए, इंटरव्यू कितनी रिजिड है एम्बेसी की, ये सारी की सारी चीज़ों के बारे में हम गाइड करते हैं। अपॉइंटमेंट में क्या दिक्कत आती है जब स्टूडेंट्स अपॉइंटमेंट लेता है, ये सारी की सारी चीज़ों में Crown Immigration गाइड करता है अपने प्रोस्पेक्टिव स्टूडेंट्स की। Even refund policy is very important. Private university की डिडक्शन क्या है, अगर आप अपने केस को विड्रा करते हैं जहाँ आपका वीज़ा रिफ्यूज़ होता है, उनको भी ज़रूर आपने रीड आउट करना है। प्राइवेट पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ की भी रिफंड पॉलिसीज़ को चेक करना है, मे बी समटाइम्स वीज़ा भी रिफ्यूज़ हो सकता है। तो ऐसा है कि अगर आपकी डेस्टिनेशन Estonia है तो Crown Immigration का ओपिनियन जहां आप अप्लाई ज़रूर कराएं, क्योंकि हम जस्ट फिफ्टीन थाउजेंड पंद्रह हज़ार में आपका ये सारे का सारा काम करवा कर देते हैं और बाकी फ़ीस हमारी वीज़ा ग्रांट होने के बाद है। ऑनलाइन आप हमारी सर्विस ले सकते हैं, कोई भी हम ओरिजिनल डॉक्यूमेंट नहीं लेते हैं। आपको कोई फंडिंग में प्रॉब्लम है, वी आर असिस्टिंग कि आपने फंड्स किस वे से दिखाने हैं, तो ये सारी की सारी जो सर्विस है अंडर वन अम्ब्रेला मिलेगी। इवन जब आप Estonia का अप्लाई करते हैं तो Estonia के साथ हम अनदर कंट्रीज़ के साथ में ऑप्शन उसी फिफ्टीन थाउजेंड पंद्रह हज़ार में देते हैं। ये टर्म एंड कंडीशंस आपने अपने कंसल्टेंट की ज़रूर चेक करनी है जब भी आपने अपना केस किसी को भी देना है। तो अगर आपकी क्वेरी Estonia या Estonia के अलावा भी किसी कंट्री की है तो Crown Immigration से संपर्क कर सकते हैं। एक चीज़ और इसमें रह गई, एप्लीकेशन फ़ीस किसी यूनिवर्सिटी की हंड्रेड है, किसी की सिक्सटी है, प्राइवेट यूनिवर्सिटी की है नहीं है। tuition fees मैंने बता दी हैं, तीन हज़ार यूरो से लेकर सात हज़ार या सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक की है साल की। तो फिर लास्ट ईयर इसको क्लोज़ करते हैं। अगर आपके किसी भी फ्रेंड ने Estonia, Estonia के अलावा भी किसी कंट्री में जाना है तो उसको जो वीडियो जरूर शेयर करें। अगर आपको जो मेरी वीडियो चलेगी इसको लाइक एंड शेयर करना ना भूलें।